Hi Friends, देखिए इसे बनाने के लिए मैंने दस नंबर की सिलाई ली है और देखिए ये ऊन थोड़ी पतली है तो इसलिए देखिए मैंने डबल ऊन लिया है इसे बनाने के लिए। देखिए इस तरह से हमें इसमें डिज़ाइनर वाले फंदे डालने हैं। तो पहले हम धागे को चार परत का करेंगे। देखिए इतना बड़ा धागा ऐसे हम कर लेंगे। अब इसे हम फिर से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये दो और ये दो, चार, चार परत का धागा देखिए ऐसे हो गया। अब यहाँ पे इस धागे से हमें ऐसे नॉट लगाना है। देखिए यहाँ पे ये एक फंदा ऐसे बन जाएगा, इसे हम ऐसे कर लेंगे। अब देखिए ये वाला धागा ऐसे हम अंगुली में करेंगे और ये जो हमने चार परत का किया है इसे हम अंगूठे में करेंगे ऐसे। अब देखिए हमें यहाँ पे इस तरह से फंदा बनाना है। यहाँ पे हम सिलाई करेंगे, ये धागा ऐसे लपेट के हम इस साइड में ले आएंगे। ये एक फंदा हो गया। अब देखिए अंगूठा हम ऐसे इस साइड में करेंगे, सिलाई हमें यहाँ पे ऐसे करके ये वाला धागा ऐसे लेके आना है। ये दो फंदा हो गया। देखिए यहाँ पे फंदे इस तरह से जोड़ों में बनते हैं, तो दो फंदा हमने बना लिया है। अब इसी दो फंदे को हमें रिपीट करना है। एक टाइम हम अंगूठा इस साइड से करके सिलाई यहाँ पे ऐसे करेंगे, धागा लेके आएंगे, ये एक फंदा हो गया। अब अंगूठा हमें ऐसे घुमा के यहाँ पे सिलाई करके ऐसे धागा लाना है, ये दो फंदा हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हमें यहाँ पे बत्तीस फंदे कर लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें बत्तीस फंदे डाल लिए हैं। देखिए एक दो, इस तरह से ये जोड़ में फंदे बनते हैं। तो इस तरह से हम गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस। यहाँ पे बत्तीस फंदा हो गया। देखिए ये इसकी राइट साइड है, सीधी तरफ। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। देखिए पहली लाइन हमें इसे उल्टा बनाना है। देखिए इस तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में। अब देखिए यहाँ पे हमें दूसरे कलर का धागा ज्वाइन करना है। तो मैं इसमें देखिए ये क्रीम कलर का धागा लगा रही हूँ। इसे भी मैंने डबल कर लिया है क्योंकि ये भी पतला धागा है थोड़ा सा, तो हम इसे डबल धागे से बनाएंगे। अब देखिए ये राइट साइड है, हमें ऐसे सीधा बुनना है। धागा हम यहाँ पे ऐसे ज्वाइन करेंगे।
देखिए इस तरह से हमें पूरी लाइन सीधी बनानी है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। इस साइड से भी हमें सीधा बुनना है। हमें देखिए इस तरह से सीधा सीधा बुनते हुए इसकी बारह लाइन बनानी है क्रीम कलर की। एक लाइन हमने बना लिया है, ये इसकी दूसरी लाइन है। ऐसे हम सीधा बुनेंगे। देखिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में। अब देखिए इसी लाइन को हमें रिपीट करते जाना है, सिर्फ सीधा सीधा बुन के हम यहाँ पे टोटल बारह लाइनें बनाएंगे। अब देखिए ये वाला जो धागा है इसे हमें साथ में ऐसे ऊपर लेके जाना है। देखिए यहाँ पे हम किस तरह से धागे को ऐसे टक करेंगे। देखिए ये धागा यहाँ पे है, ये धागा यहाँ पे है, तो इसे हम ऐसे ऊपर करके ये वाला धागा ऐसे यहाँ पे कर लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए इसमें ऐसे उलझ गया और ये ऊपर हो गया। अब इससे हमें ऐसे बुन लेना है, इस तरह इसे ऐसे खींच लेंगे। देखिए इस तरह से ये धागा साथ में ऊपर होते हुए चला जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम सीधा सीधा बुन के यहाँ पे टोटल बारह लाइनें बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें बारह लाइनें बना ली हैं क्रीम कलर की। देखिए अगर हम ये उल्टी वाली लाइनें यहाँ पे गिने तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइनें यहाँ पे ये वाली दिख रही हैं। तो टोटल जब हम बारह लाइन यहाँ पे बनाते हैं तो ये छः लाइनें ऐसे दिखेंगी। अब देखिए ये वाला धागा हमें कट कर देना है। देखिए रेड वाला धागा हमने यहाँ पे ऊपर कर लिया है। अब हमें इससे बुनना है। एक दो, दो फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब यहाँ पे हमें एक फंदा बढ़ाना है, तो यहाँ पे देखिए हम इस तरह से ऐसे एक फंदा बढ़ा लेंगे। दो फंदे के बाद एक फंदा हमने बढ़ा लिया। अब फिर से हम दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक दो। अब यहाँ पे भी हमें एक फंदा बढ़ाना है, फिर दो फंदा सीधा, एक दो, फिर एक फंदा ऐसे हम बढ़ा लेंगे। फ्रेंड्स इसी तरह से हमें दो फंदे के बाद एक फंदा बढ़ाना है, फिर दो के बाद एक फंदा बढ़ाना है। हम यहाँ से यहाँ तक इसी तरह से फंदों को बढ़ा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स मेरी ये लाइन पूरी हो गई है। हमने यहाँ पे सारे फंदे बढ़ा लिए हैं। देखिए हर दो फंदे के बाद हमने एक फंदा बढ़ाया है। यहाँ पे भी देखिए लास्ट में दो फंदा आएगा। यहाँ पे हमने ये एक फंदा बढ़ाया है, उसके बाद यहाँ पे दो फंदा हमने सीधा बुन लिया है। मैं यहाँ पे आपको गिन के बता देती हूँ।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस। यहाँ पे हमने सैंतालीस फंदा बढ़ा के कर लिया है। हमने यहाँ पे बत्तीस फंदा डाला था, पंद्रह फंदे हमने यहाँ पे बढ़ा लिए हैं, तो यहाँ पे टोटल सैंतालीस फंदे हो गए हैं। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। देखिए सिर्फ हमें एक लाइन में फंदों को बढ़ाना था, अब हम फंदे नहीं बढ़ाएंगे। देखिए रॉन्ग साइड है तो हमें उल्टा बुनना है। अब हम इसी तरह से बनाएंगे, उल्टी तरफ हम उल्टा बुनेंगे और सीधी तरफ से सीधा। देखिए ये बढ़ाया हुआ फंदा है, हमें इसे ऐसे बनाना है। फिर ये दो फंदा, फिर ये बढ़ाया हुआ फंदा। देखिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में सीधी तरफ। अब देखिए इस तरफ से हमें पूरी लाइन सीधी बनानी है। इसी तरह से हमें सीधी तरफ से सीधा और उल्टी तरफ से उल्टा बुनते हुए जाना है। देखिए हमें फंदे नहीं बढ़ाने हैं, तो इसी सैंतालीस फंदे को हम ऐसे बुनते हुए जाएंगे, सीधा सीधी तरफ से और उल्टा उल्टी तरफ से। देखिए इस तरह से यहाँ से हम यहाँ तक सीधा बुनेंगे, इसे पलट के रॉन्ग साइड से हम पूरी लाइन उल्टी बुनेंगे। इसी तरह से हमें इसकी लंबाई कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स मुझे जितना बड़ा इसे बनाना था मैंने बना लिया है। देखिए मैं इसे नाप के बता देती हूँ। देखिए सवा दो इंच यहाँ पे इसकी लंबाई आ रही है। अगर हम ये सिलाई गिने तो मैंने यहाँ पे बीस सिलाई बनाई है, बीस लाइन। अब यहाँ पे देखिए हमें फिर से ये वाला धागा ज्वाइन करना है, तो ये रेड कलर का धागा हमें कट कर देना है। यहाँ पे हम ये वाला धागा ज्वाइन करेंगे, ऐसे हम देखिए सीधा बुनेंगे। देखिए इस तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। अब देखिए इस साइड से भी हमें पूरी लाइन सीधी बनानी है। देखिए जैसे हमने यहाँ पे बनाया है दोनों तरफ से सीधा सीधा बुन के, हमें यहाँ पे उसी तरह से बनाना है।
देखिए इस तरह से हम सीधा सीधा बुन के ये पूरी लाइन बनाएंगे। जैसे हमने यहाँ पे बनाया है उसी तरह से हमें यहाँ पे बना लेना है, दोनों तरफ से सीधा सीधा बुन के। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बना लिया है। देखिए यहाँ पे टोटल मैंने दस लाइनें बनाई हैं। अब देखिए ये जो उल्टी वाली लाइनें यहाँ पे दिख रही हैं, ये एक दो तीन चार पाँच लाइनें यहाँ पे दिख रही हैं। जब हम यहाँ पे दस लाइन बना लेते हैं तो यहाँ पे ये पाँच लाइन इस तरह से दिखेगी। अब यहाँ पे हमें देखिए किस तरह से बनाना है। देखिए ऐसे हम सीधा बुनेंगे। अब यहाँ पे लेकिन हमें ऐसे दो बार धागा लपेटना है। देखिए ऐसे है, एक दो, दो बार धागा लपेट के ऐसे सीधा, फिर ऐसे एक दो, दो बार धागा लपेट के सीधा, फिर ऐसे दो बार धागा लपेट के सीधा। देखिए इस तरह से हमें ये पूरी लाइन बनानी है। हर फंदे में हमें दो बार धागा लपेट के ऐसे बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। देखिए सारे फंदे मैंने इस तरह से दो बार धागा लपेट के बना लिया है। अब इसे हम पलट लेंगे। अब देखिए सारे फंदे हमें ऐसे इस सिलाई पे ऐसे करना है, खोल लेना है। देखिए इस तरह से हमें सारे फंदे खोल के इस सिलाई पे कर लेना है। देखिए सारे फंदे मैंने खोल लिए हैं, इस सिलाई पे कर लिए हैं। अब यहाँ पे ये वाला धागा हम इतना बड़ा कट कर लेते हैं, इसी धागे से हमें इसकी सिलाई करना है। देखिए ये इस तरह से है, धागा यहाँ पे इस साइड में है। हम यहाँ पे सुई में ऐसे एक एक फंदा ऐसे कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ये इस तरह से हो गया। अब यहाँ पे ऐसे हम सिलाई कर देंगे। देखिए ये इसकी राइट साइड है, इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। अब देखिए यहाँ से हम यहाँ तक इस कलर के धागे से सिलाई करेंगे। यहाँ पे हमें इसे बराबर करके सिलाई करना है। देखिए इस कलर के धागे से हमने यहाँ से यहाँ तक सिलाई किया है। अब यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक हमें रेड कलर के धागे से सिलाई करना है। फिर यहाँ पे हम फिर से क्रीम कलर के धागे से सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। और देखिए ये वाला जो धागा है, इस धागे को हमें इसके अंदर ऐसे दबाते हुए सिलाई कर लेना है। हम इसे ऐसे दबा देंगे या फिर आप बाद में सुई से इसे इसके अंदर डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसकी सिलाई कर लिया है यहाँ पे इसी कलर के धागे से, यहाँ पे रेड कलर के धागे से। और देखिए ये धागा भी हमने इसके अंदर करके कट कर दिया है। ये इस तरह से हो गया। अब हमें यहाँ पे डोरी बना के लगाना है। तो देखिए डोरी हमें क्रोशिया से बनाना है। पाँच नंबर का मैंने क्रोशिया हुक लिया है, three point zero M M यहाँ पे लिखा हुआ है। ऐसे डबल धागे से हमें बनाना है। देखिए पहले हमें यहाँ पे इतना धागा छोड़ देना है। हम यहाँ पे ऐसे नॉट लगाएंगे, ऐसे हम चैन बनाएंगे। देखिए जितनी बड़ी डोरी हमें चाहिए हम इसी तरह से चैन बनाएंगे। देखिए डोरी मैंने बना ली है। मैं इसे देखिए इसे नाप के बता देती हूँ। देखिए बारह साढ़े बारह इंच लगभग हमें इसे बनाना है। अब यहाँ पे देखिए हम इतना बड़ा धागा छोड़ के ऐसे कट कर लेंगे। अब इसमें हमें मोती लगाना है। देखिए यहाँ पे ऐसे हम नॉट लगाएंगे। अब देखिए इसमें हमें इसे लगाना है। देखिए हमें यहाँ पे इसमें सुई करके इसे लगाना है। यहाँ पे इस तरह से हो गया। अब यहाँ पे भी हमें मोती लगा लेना है। इस तरह से यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। अब देखिए ये जो धागा है इसे हम ऐसे इसके अंदर कर देंगे। हम इसे कट कर लेना है। देखिए मोती हम यहाँ पे इसके नीचे ले आएंगे ऐसे। इसी तरह से हमें इसकी फिनिशिंग करनी है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमें यहाँ पे इसकी फिनिशिंग कर लेनी है मोती लगा के। इस तरह से ये हो गया। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप mere channel पे नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.